से सामने देख रहे हैं यह पिलर दिये हुए है यहां पर गेट लग जाएगा है और इस्ट फेसिंग में मकान के सामने की तरफ भी 25 विट का रोड दिया गया है और आसपास की लोकेशन अगर मैं दिखाऊंगा तो यह देखिए ओरो सिटी सामने दिख रहा है आपको ओरो एरिया हो जाएगा काफी स्पेशियस है उपर खुबसूरत वाल सिलिंग डिजाइन है 10x14 इस तरीके से खुबसूरत ड्राइंग रूम आपको मिल पा रहा है यहां पर किचन एरिया हो जाएगा OTS आ जाता है यहां पर वास बेशिंग लगा हुआ है काफी स्पेशियस है और खुबसूरत दर्वाजा वगरा भी लगा हुआ है यहां पर लॉक हो जाएगा सिस्टम यह उपेन कर लिए हमने और एक यह आपका 13 भाई 10 का रूम है दोस्तों वेस्टन ट्वालेट हो जैसे कि आप देखेंगे तो काफी स्पेस है यहां पर कंसील लाइट है काफी साई लगें तो इससे खुब्सूरती बढ़ जाती मकान की और उपर भी काफी स्पेस है खुला-खुला स्पेस है बहुत ही प्राइम है उपर की ता भी एक रूम बना हुआ दोस्तों सब मकान अगरा बने हुए यहां पर यह देखें बहुत ही प्राइम लोकेशन है जो लोग तुरंत रहना चाहें तुरंत रह सकते हैं मैं जानकी पुरम के अंदर है यह देखें औरो सिटी है उपसूरत सा मकान आप देख पा रहे हैं तो इसका प्राइज जो है 48 लाग रखा गया है लेंड एरिया 800 स्कारफिट है इस्ट फेसिंग में 1260 कवर्ड एरिया हो जाएगा हाई दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए मैं चैनल को और दबाईए इस घंटे को लाइक और शेयर कीजिए शुक्रिया हाई दोस्तों असलालेकूम नमस्ते सशिकाल दोस्तों जैसे सामने दे देखने खुबसूरा सा मकान है यह दो मकान है माई बास अव्लेबल है इसी का मैं वीडियो बना रहा हूं दोस्तों लोकेशन बहुत प्राइम है जानकी पुरम एरिया लगता है यह ओरो सिटी आप जानते होंगे दोस्तों जो की जानकी पुरम में पढ़ता मैं जानकी को औरो सिटी की लोकेशन है और मकान के सामने तेज़ फिटका रोड है और मैं रोड जो है यहां पर साथ फिटका है बिलकुल सामने की तरफ है साथ फिटका वहां पर भी रोड है तो आप लोग देख सकते हैं कि इस्ट फेसिंग का मकान है सो मीटर पे साथ फिटका रोड पर जायेगा और चार्सों पानसों जाएगे तो आपका तीवारीपुर चारहा आजायेगा ठीक है दोस्तों तो यह मकान जो है बीस बाई कार पार्किंग एरिया हो जाएगा, काफि स्पेशियस है, जैसे कि आप देख रहे हैं, हैच्पेक गाड़ी आराम से पार्किंग हो जाएगी, और दो रास्ते दिये गए, मैं ड्राइंग रूम से एंट्री करूँगा, डबल डोर दिये गए यहाँ पर, उपर खुबसूरत पॉल सिलिंग डिजाइन है, और यह आपका ड्राइंग रूम हो जाएगा, इसका जो साइज आएगा, एक प्रॉक्स मान लीजे, वान जो थ्री, फोर फाइफ, दस भाई, चौदा का करीब करीब जो है रूम हो जाएगा, इस तरीके से खुबसूरत ड्राइंग रूम आप सामने अगर आप चाहें तो टीवी कैबिनेट लगा सकते हैं, यह तो अभी टंपरिर लगा हुआ है, और बड़ी विंडो सामने दी गई है, उसके बाद एक इधर इंट्री हो जाएगी, यह किचन के लिए हम लोग पहुँच रहे हैं, और यह सामने आपका किचन एरिया हो बाकिये दोस्तों, वह हम अप लोगों को बना के देंगे, उसके बाद इसके सामने की तरफ देखेंगे, तो यह आपका OTS आ जाता है, यहाँ पर वास बेशिंग लगा हुआ है एक आपका, और एक यह इंडियन कामन ट्वालेट हो जाएगा आपका, काफी स्पेसियस हैं, और खुशूरत दर्वाजा वगरा भी लगा हुआ है यहाँ पर, उसके बाद हम लोग दोस्तों रूम की तरफ इंट्री करते हैं, एक देखिए खुशूरत रूम हो जाएगा, 2D में दर्वाजा आई हैं, और एक खुशूरत सा लॉक हो जाएगा सिस्टम, यह उपेन कर ल हुआ है, 123 और एक फिर टेक्स्टा हो जाएगा दोस्तों, तो 13 भाई 10 का रूम हापका साइज हो जाएगा इसका, और इसमें एक OTS है इदर, और OTS है दोस्तों, खुशूरत सा छोटा साइक OTS है, इसे विंडो वगरा भी लगी होई है प्रॉपर, एक खुशूरत सा दर्व आपका दूसरा रूम यहाँ पर है, इंची करते हैं, यह भी स्पेशिय साइज है, जैसे की उडर मैंने बता था, 13 भाई 10 है, प्रॉक्स वही साइज है तो इस मकान के हैंदर आपको दो रूम नीचे ही मिल पा रहे हैं, यह बैक साइड में एक आपका वेस्टन ट्वालेट हो जाएगा दोस्तों, जैसे की देख रहे हैं, वेस्टन ट्वालेट है ट्वालेट हो जाएगा दोस्तों, तो नीचे की तरफ देखा दोस्तों, आप लोगों ने दो ट्वालेट हो जा रहे हैं, दो रूम है और एक सिफ्रेट ड्राइंग रूम है, और चट की तरफ हम लोग चलते हैं रहने के लिए बहुत ही अच्छा मकान है, तुरंट आईए, तुरंट शिफ्ट हो सकते हैं, केवल किचन का काम बाकी रहे गया, और यहाँ इस्टेयर पर हम लोग आ चुके हैं, और यह देखें, डबल मोल्डिंग के साथ में इस्टेयर भी हैं इसके, डबल मोल्डिंग है इस चैनल इस्टेयर की ग्रिल है, और उपर की तरफ पहुचते हैं, तो इक देखें, खुपसूरत सी जाली लगी हुई है यहाँ पर, काफी स्पेस है यहाँ पर, जैसे कि आप देखेंगे तो काफी स्पेस है यहाँ पर, कंसील लाइटे काफी सारी लगी हैं तो इससे जाुकेशन से है स्काभी आप यहाँ में बैठ सकते हैं आराम से और यह जाली लगए जिससे की खुभ्ब्सूरती बढ़ जाती ही लोकेशन बहुत ही प्राइम है ऊपर की तब यह बना हूआ दोस्तों में काफि पूरी मार्केट है फ्रूट वेजिटेबल सारी चीज़े यहां पर में जाती है आपको मैं आसपास भी लोकेशन आपको दिखा देता हूं देखी सब मकान अगेरा बने हुए यहां पर यह देखे बहुत ही प्राइम लोकेशन है जो लोग तुरंत रहना चाहिए तुरंत रह यहां पर दोस्तों जैसे देख रहे हैं यह फुपसुर सा मकान आप देख पा रहे हैं तो इसका प्राइज जो है 48 लाग रखा गया है लेंड एरिया आट से स्कारफिट है इस्ट फेसिंगे 1260 कवर्ड एरिया हो जाएगा तो दोस्तों कॉल कीजिए और वीडियो अच्छा लगा हुआ तो शेयर कीजिए जो लोग मकान सर्च कर रहे हैं और इसको सब्सक्राइब और लाइक भी कीजिए थाइंक यू बाइबाए